नमस्ते दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। दोस्तों, हमारे पास एक सैमसंग का 21 इंच अल्ट्रा स्लिम टीवी है। जैसे कि आप लोग यहाँ देख पा रहे हैं, इस टीवी में सिर्फ ग्रीन कलर का इमेज ही बन रहा है। दोस्तों, इस तरह का फॉल्ट दिखने से अक्सर हम कंफ्यूज हो जाते हैं, आखिर ये फॉल्ट किसमें है, मेन आईसी में है, सीआरटी बेसबोर्ड में है या पिक्चर ट्यूब में है। तो ज़्यादातर देखा गया है इस तरह का फॉल्ट होने से ज़्यादातर सीआरटी बेसबोर्ड में फॉल्ट होता है या पिक्चर ट्यूब में फॉल्ट होता है। अगर हम सीआरटी बेसबोर्ड में डाउट करते हैं तो हमें सीआरटी बेसबोर्ड का हर एक कंपोनेंट को चेक करना पड़ता है, इससे हमारा टाइम वेस्ट होता है। और अगर हम पिक्चर ट्यूब में डाउट करते हैं तो साथ में क्रोमा आईसी में भी डाउट होता है, जिसे हम मेन आईसी बोलते हैं। तो दोस्तों, मैं आज आप लोगों को एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे कि एक मिनट में इस फॉल्ट का पता लगाया जा सकता है। आप लोगों को तो मालूम ही है, हम टेक्नीशियंस के पास एक जादू की छड़ी है जिसका नाम है मल्टीमीटर। आज हम इसी मल्टीमीटर से इस फॉल्ट को सिर्फ एक मिनट में ढूंढेंगे। एक टेलीविज़न में इस तरह का फॉल्ट होने से, यानी कि कोई एक या दो कलर मिसिंग होने से, सबसे पहले पिक्चर ट्यूब में देखा जाता है। तो पिक्चर ट्यूब में सबसे पहले कहाँ देखा जाता है, चलिए इसे देखें। पिक्चर ट्यूब में सबसे पहले सीआरटी बेस बोर्ड का 180 वोल्ट चेक किया जाता है, जिससे कि वीडियो सिग्नल बनता है। तो चलिए इस वोल्टेज को चेक करके देखते हैं। सावधानी से सीआरटी बेस बोर्ड का उस पिन में वोल्टेज चेक किया जाता है जिस पिन से सीआरटी बेस बोर्ड में 180 वोल्ट इनपुट होता है। ये 180 वोल्ट मिसिंग होने से हमें पिक्चर ट्यूब का स्क्रीन में plain raster with retrace line दिखता है। जैसे कि आप लोग यहाँ देख पा रहे हैं, सीआरटी बेस बोर्ड में अभी 172 वोल्ट इनपुट हो रहा है। इसका मतलब 180 वोल्ट का आसपास। ये 180 वोल्ट सीआरटी बेस बोर्ड में बराबर इनपुट हो रहा है। इसका बाद सीआरटी बेस बोर्ड का उस पिन में वोल्टेज चेक किया जाता है जिस पिन में ब्लू कलर का वीडियो सिग्नल इनपुट होता है। इस पिन को ब्लू कैथोड पिन बोला जाता है। तो चलिए इस पिन का वोल्टेज देख लेते हैं। जैसे कि आप लोगों ने अभी देखा, मल्टीमीटर में ब्लू कैथोड का वोल्टेज हाई दिखा रहा है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, मल्टीमीटर का नॉब 600 वोल्ट में रखा हुआ है, फिर भी ये मल्टीमीटर इस वोल्टेज को शो नहीं कर पा रहा है। ये 600 वोल्ट से क्रॉस हो रहा है। ये बहुत ही ज़्यादा वोल्टेज है एक ब्लू कैथोड के लिए।
इसका मतलब है कि इस ब्लू कैथोड में एसी वोल्टेज मिक्स हो रहा है। ये एसी वोल्टेज वो है जो वोल्टेज हमें फिलामेंट में मिलता है। इसका मतलब ये है कि ये ब्लू कैथोड फिलामेंट का साथ शॉर्ट हो गया है। तो चलिए अब हम रेड कैथोड का वोल्टेज देखते हैं। पिक्चर ट्यूब में जितना भी कैथोड पिन होता है, उन सभी में 80 वोल्ट का आसपास होता है। लेकिन जैसे कि आप लोग यहाँ देख पा रहे हैं, इस पिक्चर ट्यूब का रेड कैथोड में 200 वोल्ट का आसपास फ्लक्चुएट हो रहा है। इसका मतलब ये है कि इस कैथोड में भी फिलामेंट वोल्टेज मिक्स हो रहा है, उतना भी नहीं जितना कि ब्लू कैथोड में मिक्स हो रहा है। तो चलिए अब हम ग्रीन कैथोड का भी वोल्टेज देख लेते हैं। जैसे कि इस पिक्चर ट्यूब का इमेज ग्रीन कलर का बन रहा है तो इस ग्रीन कलर का कैथोड में वोल्टेज बराबर होना चाहिए। तो चलिए देखें इस ग्रीन कलर का कैथोड पिन में वोल्टेज बराबर है या नहीं। तो जैसे कि आप लोग यहाँ देख पा रहे हैं, इस ग्रीन कलर का कैथोड पिन में 80 वोल्ट का आसपास फ्लक्चुएट हो रहा है। इसका मतलब है कि ये कैथोड पूरी तरह से सही सलामत है। कैथोड पिन में वोल्टेज फ्लक्चुएट करने का ये मतलब है कि कैथोड पिन में वीडियो सिग्नल इनपुट हो रहा है। तो दोस्तों, यही है वो तरीका जिससे सिर्फ एक मिनट में पता लगाया जा सकता है कि फॉल्ट कहाँ है। यही दो चार वोल्टेज चेक करने से मालूम हो जाता है आखिर प्रॉब्लम कहाँ है। अगर पिक्चर ट्यूब का कैथोड पिन में इस तरह का वोल्टेज दिखाई दिया तो, जैसे कि अभी आप लोगों ने देखा, तो कंफर्म हो जाता है कि पिक्चर ट्यूब ख़राब है, अब आगे देखा जा सकता है। तो दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट, लाइक और शेयर कीजिएगा। जिन्होंने भी इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले दिनों में इससे भी अच्छा-अच्छा वीडियो इस चैनल में आने वाला है। धन्यवाद दोस्तों।